नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज हम एक ऐसे विक्त के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको लोगों ने बहुत पसंद किया था रामैड तो आप सभी ने देखा होगा और रामैड में भारत की पतनी का जिस एक्ट्रेस ने रोल किया था आज हम उसके बारे में आपको बताने जा रहे हैं रामानन सागर की रामैड में एक्ट्रेस सुलक्षडा खत्री ने भारत की पतनी मांडवी का रोल निभाया था इस सो में चाहे सुलक्षडा का किरदार छोटा रहा हो लेकिन उन्हें लोगों ने बहुत नोटिस किया था अब जब 33 सालों बाद रामयड फिर से टीवी पर टेली कास्ट हो रही है तो इसके कलाकारों की खोज भी लगातार जारी है सुलक्षडा आज भी स्क्रीन पर नजर आती है वे कई टीवी सोज में अहम रोल निभाते हुए दिखती है सुलक्षडा ने रामानन सागर के सो रामयड से अपने करियर की सुरवात की थी इसके बाद वे स्री कृष्णा में रोहडी के रोल में नजर आई थी फिर रामानन सागर के एक और सो अलिफ लैला में सुलक्षडा को देखा गया था सुलक्षडा ने इसके बाद अपने करियर को कफी पीछे मुण कर नहीं देखा वे लगातार काम करती गई उन्होंने तेरे मेरे सपने बेस्ट आफ लख निकी जाना ना दिल से दूर संजीवनी जैसे सोज में काम किया इन दुनों वे स्टार प्लस के सो महराज की जैहो में मंदाकनी का रोल निभा रही है सुलक्षडा कई फिल्मों का हिस्सा रही है उन्होंने अबू कालिया, अंगार जैसे मूवीज में भी काम किया है सुलक्षडा खत्री पिछले 33 सालों से काम कर रही है उनकी एक्टिंग के सभी कायल है छोटा रोल हो या बड़ा वे हर रोल में जान फोंग देती है सुलक्षडा को रहमेड में फिर से देख फैन काफी खुस हुए